नमस्कार, मैं हिमानी, आप देख रहे हैं ANTV. प्रधानमंत्री narendra modi की मां hiraben ने आज गांधीनगर के आर्यभट्ट हाई स्कूल में स्थित मतदान केंद्र में अपना वोट डाला। उनके साथ उनके छोटे पुत्र पंकज मोदी और परिवार के अन्य सदस्य भी थे। प्रधानमंत्री की मां ने अपना वोट डालने के बाद मतदान केंद्र के बाहर खड़े मीडिया कर्मियों को स्याही लगी उंगली दिखाई। उनकी उम्र सत्तानवे वर्ष के करीब है। उन्होंने मतदान केंद्र से बाहर आते हुए संवाददाताओं से कहा, भगवान गुजरात का कल्याण करे। वह उन मतदाताओं में से एक हैं जिन्होंने मतदान शुरू होने के बाद जल्द ही अपना वोट डाला। इनमें पूर्व मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल भी शामिल हैं। पटेल ने अहमदाबाद के घाटलोदिया विधानसभा क्षेत्र में एक मतदान केंद्र पर वोट डाला, जहां से वह विधायक हैं। वह इस बार चुनाव नहीं लड़ रही हैं। इस बार भाजपा ने इस सीट से भूपेंद्र पटेल को उतारा है, जिनका मुकाबला कांग्रेस के शशिकांत पटेल से है। आनंदीबेन पटेल ने अपना वोट डालने के बाद संवाददाताओं से कहा, मुझे विश्वास है कि भाजपा ने अपने लिए जो लक्ष्य तय किया है वह उसे हासिल करेगी और पार्टी एक बार फिर सरकार बनाएगी। हमारे उम्मीदवार को मुझसे भी ज्यादा वोट मिलेंगे और पाटीदार मुद्दे का हम पर असर नहीं पड़ेगा। गुजरात विधानसभा चुनाव के दूसरे और अंतिम चरण के लिए आज उत्तर और मध्य गुजरात की तिरानवे सीटों पर मतदान चल रहा है। आज के चुनाव में करीब दो दशमलव बाईस करोड़ मतदाता वोट डालेंगे। दूसरे चरण के चुनाव के लिए कुल आठ सौ इक्यावन उम्मीदवार मैदान में हैं। गुजरात की एक सौ बयासी सदस्यीय विधानसभा के पहले चरण के चुनाव में उनासी सीटों पर नौ दिसंबर को मतदान हुआ था। यह चुनाव प्रधानमंत्री मोदी के लिए प्रतिष्ठा की लड़ाई के तौर पर देखा जा रहा है और कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष राहुल गांधी के नेतृत्व के लिए परीक्षा है। वर्ष दो हज़ार बारह के विधानसभा चुनाव में भाजपा ने एक सौ पंद्रह सीटें जीती थी, जबकि कांग्रेस ने इकसठ सीटों पर जीत दर्ज की थी। हमारी आज की इस खबर में फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।